Hello students, welcome to Extra Knowledge for Education. इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं निबंध के बारे में, और ये निबंध है विज्ञान वरदान है या अभिशाप। ये निबंध कई रूप में आ सकता है पर इसका आंसर एक ही रह-, रहेगा। विज्ञान वरदान है या अभिशाप, अथवा विज्ञान और समाज, अथवा भारतीय विज्ञान की प्रगति, अथवा राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में विज्ञान की उपयोगिता, अथवा विज्ञान का रचनात्मक स्वरूप, अथवा विज्ञान और चिकित्सा। ये निबंध का टाइटल कुछ भी हो सकता है, परंतु इसके बारे में एक ही आंसर रहेगा। आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स के लिए और अन्य परीक्षाओं में जिनमें निबंध का प्रश्न आता है, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। शुरू करते हैं। सबसे पहला शीर्षक है प्रस्तावना। सबसे पहले प्रस्तावना के बारे में चर्चा करते हैं। विज्ञान आज ईश्वर की भांति सर्वव्यापी हो गया है। मानव जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं, कोई ऐसा कोना नहीं जहां विज्ञान न हो। मानव सुख सुविधाओं के लिए विज्ञान ने क्या नहीं किया। मनोरंजन के सुलभ साधन जैसे radio, television, telephone, cinema, gramophone, ये सभी उपकरण विज्ञान की ही देन हैं। विज्ञान की बदौलत आज मानव जीवन एक रंगीन कल्पनाओं का सुनहरा संसार बन गया है। काल की दाढ़ में उलझे कराहते रोगी के लिए विज्ञान नवजीवन का वरदान लेकर प्रकट हुआ है। चिकित्सा के एक से एक साधन विज्ञान उपलब्ध कराता है। शरीर का एक एक अंग, यहाँ तक कि हृदय और आँख तक भी विज्ञान के सहारे प्रत्यारोपित किए जा रहे हैं। अब तो परख नली के सहारे सृष्टि सृजना का भी प्रयास किया जा रहा है और सब में प्राण फूंकने के लिए विज्ञान प्रयत्नशील है। ये इसकी प्रस्तावना है। अगला शीर्षक है विज्ञान वरदान है। विज्ञान वरदान किस तरीके से सिद्ध हो रहा है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। आधुनिक विज्ञान ने मानव सेवा के लिए अनेक प्रकार के साधन जुटा दिए हैं। पुरानी कहानियों में वर्णित अलादीन का चिराग आज मामूली और तुच्छ जान पड़ता है। अलादीन के चिराग का दैत्य जो काम करता था उसे विज्ञान बड़ी सरलता से कम कर देता है। रातों रात महल बनाकर खड़ा कर देता है। आकाश मार्ग से उड़कर दूसरे स्थान पर ले जाता है। शत्रु के नगरों को मिनटों में बर्बाद कर देता है। ऐसे ही कार्य हैं। यथा विज्ञान मानव के लिए महान वरदान सिद्ध हुआ है। उसकी वरदानी शक्ति ने मानव को अपरिमित सुख समृद्धि प्रदान की है। अगला शीर्षक है परिवहन के क्षेत्र में।
पहले लंबी यात्रा दूर स्वप्न सी लगती थी, किंतु आज रेलों, मोटरों और वायुयानों से लंबी यात्राओं को अत्यंत सुगम व सुलभ कर दिया है। पृथ्वी ही नहीं, आज के वैज्ञानिक साधनों द्वारा मनुष्य ने चंद्रमा पर भी अपने कदमों के निशान बना दिए हैं। अगला शीर्षक है संचार के क्षेत्र में। टेलीफोन, टेलीग्राम, टेलीप्रिंटर आदि द्वारा क्षण भर में संदेश पहुंचाए जा सकते हैं। रेडियो और टेलीविज़न द्वारा कुछ ही पलों में एक समाचार विश्व भर में फैलाया जा सकता है। अगला शीर्षक है औद्योगिक क्षेत्र में। भारी मशीनों के निर्माण ने बड़े बड़े कल कारखानों को जन्म दिया है, जिससे श्रम, समय और धन की बचत के साथ साथ प्रचलित मात्रा में उत्पादन संभव हुआ है। इससे विशाल जनसमूह को आवश्यक वस्तु सस्ते मूल्य पर उपलब्ध कराई जा सकती है। अगला शीर्षक है कृषि के क्षेत्र में। ट्रैक्टर, ट्यूबवेलों, रासायनिक खाद एवं बीजों की नई नई किस्मों ने कृषि उत्पादन को बहुत बढ़ाया है, जिससे विश्व की बढ़ती जनसंख्या का पेट भरना संभव हो सका है। अगला शीर्षक है शिक्षा के क्षेत्र में। मुद्रण यंत्रों के आविष्कार ने बड़ी संख्या में पुस्तकों का प्रकाशन संभव बनाया है, जिससे पुस्तकें सस्ते मूल्य पर मिल सकी हैं। इसके अतिरिक्त समाचार पत्र पत्र, पत्रिकाएँ आदि भी मुद्रण के क्षेत्र में हुई क्रांति के फलस्वरूप घर घर पहुंचकर लोगों का ज्ञानवर्धन कर रही हैं। आकाशवाणी, दूरदर्शन आदि की सहायता से शिक्षा के प्रसार में बड़ी सहायता मिली है। कंप्यूटर के विकास ने तो इस क्षेत्र में क्रांति ला दी है। अगला शीर्षक है मनोरंजन के क्षेत्र में। चलचित्र, आकाशवाणी, दूरदर्शन आदि ने मनोरंजन को सस्ता और सुलभ बना दिया है। वीसीआर, ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्डर आदि इस दिशा में और सहायक सिद्ध हुए हैं। अगला शीर्षक है चिकित्सा के क्षेत्र में। चिकित्सा के क्षेत्र में तो विज्ञान वास्तव में वरदान सिद्ध हुआ है। आधुनिक चिकित्सा पद्धति इतनी विकसित हो गई है कि अंधे को आँखें और अपंग को अंग मिलना अब असंभव नहीं लगता है। कैंसर, टीबी, हृदय रोग जैसे भयंकर और प्राणघातक रोगों पर विजय पाना विज्ञान के माध्यम से ही संभव हुआ है। अगला शीर्षक है खाद्यान्न के क्षेत्र में। आज हम अन्न के मामले में आत्मनिर्भर होते जा रहे हैं, इसका श्रेय आधुनिक विज्ञान को ही है। विभिन्न प्रकार के उर्वरकों और कीटनाशक दवाओं, खेती के आधुनिक साधनों तथा जल संबंधी कृत्रिम व्यवस्था ने खेती को सरल और लाभदायक बना दिया है। अगला शीर्षक है दैनिक जीवन में विज्ञान का महत्व। हमारे दैनिक जीवन का प्रत्येक कार्य विज्ञान पर आधारित है। विद्युत हमारे जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई है। बिजली के पंखे, गैस स्टोव, फ्रीज आदि के निर्माण ने मानव को सुविधापूर्ण जीवन का वरदान दिया है।
इन आविष्कारों से समय, शक्ति और धन की पर्याप्त बचत हुई है। विज्ञान ने हमारे जीवन को इतना अधिक परिवर्तित कर दिया है कि यदि 200 वर्ष पूर्व का कोई व्यक्ति हमें देखे तो यही समझे कि हम स्वर्ग में रह रहे हैं। यह कहने में कोई बड़ी बात नहीं होगी कि भविष्य का विज्ञान मृत व्यक्ति को भी जीवन दान दे सकेगा। इसलिए विज्ञान को वरदान न कहा जाए तो फिर क्या कहा जाए। अगला शीर्षक है वैज्ञानिक अभिशाप। विज्ञान को अभिशाप के रूप में किस प्रकार कहा जा सकता है? वैज्ञानिक अभिशाप के दो रूप हैं। एक तो प्रत्यक्ष रूप है जो विध्वंसकारी अस्त्र शस्त्रों से संबंधित है, जैसे टैंक, डायनामाइट, रॉकेट, बम, परमाणु बम, हाइड्रोजन बम आदि ऐसे अस्त्र हैं जो पलक झपकते ही लाखों जीवों का संहार कर सकते हैं। इन बमों के विस्फोट से वायुमंडल भी दूषित हो जाता है, जिससे अनेक रोग पैदा हो जाते हैं। वैज्ञानिक अभिशाप के अप्रत्यक्ष रूप के अंतर्गत कला और संस्कृति का ह्रास होता है। वैज्ञानिक आविष्कारों की बदौलत अनेक प्रकार की मशीनें तैयार हुई हैं जो कम व्यय, थोड़े श्रम और अल्प समय में अधिक से अधिक मात्रा में वस्तुओं को तैयार कर देती हैं। इस प्रकार श्रमिक की निजी कला का ह्रास हो जाता है। उनकी रोजी रोटी पर भी अप्रत्यक्ष हानिकारक प्रभाव पड़ता है। देश में विलासिता की वृद्धि होती जा रही है। मनुष्य की आत्मनिर्भरता समाप्त हो जाती है, वह मशीनों का गुलाम हो जाता है। दूसरी ओर श्रमिकों में बेकारी तो बढ़ती है, छोटे छोटे उद्योग धंधे भी समाप्त हो जाते हैं। अगला शीर्षक है विज्ञान वरदान या अभिशाप। विज्ञान को वरदान कहा जाए या अभिशाप कहा जाए, इसके बारे में है। विज्ञान के विषय में उक्त दोनों दृष्टियों पर विचार करने के बाद यही बात पूरी तरह स्पष्ट हो जाती है कि एक ओर विज्ञान हमारे कल्याण का उपासक है तो दूसरी ओर विनाश का कारण भी। किंतु सारे विनाश के लिए विज्ञान को उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता। विज्ञान तो एक शक्ति है जिसका उपयोग अच्छे और बुरे दोनों तरह के कार्यों के लिए किया जा सकता है। यह एक तलवार है जिससे शत्रु का गला भी काटा जा सकता है और मूर्खता से अपना भी विनाश करना विज्ञान का दोष नहीं है, अपितु मनुष्य के असंस्कृत मन का दोष है। अगला शीर्षक है उपसंहार या निष्कर्ष। यदि मनुष्य अपनी प्रवृत्तियों को रचनात्मक दिशा में डाल दे तो विज्ञान एक बड़ा वरदान है, किंतु जब तक मनुष्य मानसिक विकास की उस सीढ़ी पर नहीं पहुंचता तब तक विज्ञान से जितना विनाश होगा उसे अभिशाप ही समझा जाएगा।
इस तरीके से विज्ञान वरदान या अभिशाप के निबंध के बारे में चर्चा की। ये निबंध आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। और यदि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी बहुत सहायक लगी हो, तो प्लीज़ इसे लाइक व शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और जो फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं वे हमारे channel extra knowledge for education को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जितनी वीडियो हम अपलोड करते हैं उन सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और अधिक से अधिक स्टूडेंट्स को लाभ हो सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. Thank you very much all of you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।